सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूं पेशे से हिंदी और योगा टीचर। प्यारे बच्चों, मैंने अपने YouTube चैनल पे जितने भी CUET B.Ed entrance exam को लेके बड़े वीडियो बनाए हैं या शॉर्ट्स वीडियो बनाए हैं, उन पे मेरे पास भिन्न भिन्न प्रकार के कमेंट आ रहे हैं। जैसे कि कुछ कमेंट्स B.Ed सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेके हैं, तो इससे रिलेटेड वीडियो मैं बाद में बनाऊंगी। आज जो इंपॉर्टेंट कमेंट मेरे पास बच्चे का आया है, वो आया है कि उन्होंने मुझसे पूछा है कि मैम जो CUET B.Ed होता है और जो सामान्य B.Ed होता है, जो पहले होता था, उसमें अंतर क्या है। तो बच्चों, अगर आपके मन में भी कुछ इसी प्रकार का प्रश्न है CUET B.Ed और सामान्य B.Ed को लेके, या CUET B.Ed entrance exam कौन बच्चा दे सकता है, कौन नहीं दे सकता है, कुछ बच्चों के ऐसे भी प्रश्न हैं जैसे कि आ, उनके प्रश्न है कि कॉमर्स के बच्चे इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। तो बच्चों, आज का वीडियो होने वाला है आपके लिए। आज के वीडियो में मैं डिटेल में आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ CUET B.Ed entrance exam को देने देने के बारे में और जो दूसरा एग्ज़ाम जो स्टेट लेवल पे होता है B.Ed का, उसमें अंतर क्या है। तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। परंतु उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर कंटेंट अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि मैं टीचिंग और लर्निंग से संबंधित काफ़ी अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो बनाती रहती हूँ। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो और समझते हैं कि जो सामान्य B.Ed है और जो CUET B.Ed है उसमें अंतर क्या है। प्यारे बच्चों, CUET and B.Ed entrance exam को समझने के लिए सबसे पहले आप ये समझिए कि CUET बेसिकली है क्या और ये नाम आपको कब से सुनाई देने लगा। अगर आप देखेंगे अपने पिछले एक डेढ़ सालों में ही ये नाम हमको सुनाई देने लगा कि CUET की बात हो रही है, CUET UG course, CUET B.Ed इत्यादि। तो अगर मैं CUET की फुल फॉर्म की बात करूँ, इसका मतलब होता है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। अब इसकी जो बात होने लगी वो हुई सबसे पहले जब हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई 2020, उसमें सबसे पहले इसका मुद्दा उठाया गया। वो मुद्दा क्या था कि होता क्या था कि पहले हमारे यहाँ पे जो इंडिया है ना, वहाँ पे दो प्रकार की यूनिवर्सिटी, एक तो जो यूनिवर्सिटी है जो स्टेट लेवल पे गवर्नड होती है, जो स्टेट लेवल पे चलाई जाती है। कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो कि चलाई जाती है सेंट्रल लेवल पे, यानी कि केंद्र शासित यूनिवर्सिटी हैं। तो उसमें क्या डिसीजन लिया गया कि जैसे जितनी भी ऑल इंडिया में, भारत, पूरे भारत में सेंट्रली यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल फंडेड यूनिवर्सिटी है, उनको ये क्या कहा गया कि आप अपने यहाँ पे जो भी B.Ed कराएंगे या पीजी कोर्स या यूजी कोर्स या कोई भी कोर्स कराएंगे तो आप अपने अपने एग्ज़ाम नहीं कराएंगे, आपका जो एग्ज़ाम होगा वो भारत के सारे बच्चों के लिए होगा। तो ये डिसीजन लिया गया बच्चों एनईपी एजुकेशन पॉलिसी के तहत। होता क्या था पहले, जैसे मान लीजिए अगर मैं उत्तराखंड की रहने वाली हूँ, अगर मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी में या जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी और सेंट्रल फंडेड यूनिवर्सिटी या जामिया यूनिवर्सिटीज़ होती है, अगर मुझे वहाँ पे एडमिशन लेना है किसी भी कोर्स में तो मुझे क्या करना पड़ता था, मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी का भी एग्ज़ाम देना पड़ता था, जामिया का भी देना पड़ेगा और जेएनयू का भी देना पड़ेगा सिंपल बीए के लिए, सिंपल बीएड करने के लिए भी। तो बच्चों यही चेंजेस लाया गया, फेरबदल किया गया एनईपी 2020 के तहत। ये कहा गया कि अब कोई भी यूनिवर्सिटी जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो अपने अपने कोर्सेज़ के लिए अलग अलग टेस्ट नहीं कराएंगी, एक कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट होगा यूजी कोर्स के लिए, चाहे आपको बीएड करना है या कोई भी अन्य कोर्स करना है, भारत के सारे बच्चे बैठेंगे और वो इस टेस्ट को देके अब आपके किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है, तो ये है बच्चों central university common entrance test BEd को देके। अब देखिए, अब बच्चों के प्रश्न किस प्रकार के आए हैं। जैसे कुछ बच्चों के प्रश्न मुझसे ये हैं कि मैम अगर मैं CUET B.Ed entrance exam देता हूँ, जैसे उदाहरण के लिए उत्तराखंड के किसी बच्चे का मुझसे प्रश्न है कि मैम हमारे उत्तराखंड में तीन जगह से बीएड होता है, एक होता है कुमाऊं से, एक होता है श्रीदेव सुमन से, एक होता है HNB Garhwal university से। तो उनका प्रश्न मुझसे ये है कि मैम अगर मुझे बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम करना है HNB Garhwal university से, तो क्या मुझे CUET B.Ed entrance exam देना पड़ेगा या मुझे दोबारा से HNB Garhwal university का बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा? तो बच्चों आपका जवाब है कि जी नहीं, आपके लिए कोई अलग से एग्ज़ाम नहीं होने वाला है HNB Garhwal university के लिए। क्यों नहीं होने वाला है? सबसे पहली बात कि जो HNB Garhwal university है वो एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, यानी कि उसको भी CUET entrance exam में भाग लेना पड़ेगा और इस यूनिवर्सिटी में केवल उत्तराखंड के ही बच्चों का हक नहीं है पढ़ने का, भारत के किसी भी कोने के बच्चे आके यहाँ पे फॉर्म को भर के और एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद कोई भी पीजी या यूजी कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये मैंने आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि CUET अगर आपको बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम देना है उत्तराखंड में HNB Garhwal university के, चाहे आप उसके कैंपस में कर रहे हैं या HNB Garhwal university के कोई पीजी या डिग्री कॉलेज में कर रहे हैं या HNB Garhwal university के किसी एफिलेटेड प्राइवेट कॉलेज के लिए भी दे रहे हैं। जैसे उदाहरण के लिए मैंने डॉल्फिन से किया है, तो उस कंडीशन में भी अगर आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेंगे तो आपको CUET entrance exam देना ही देना पड़ेगा। आप ये उम्मीद करके मत बैठिए कि HNB Garhwal university आपके लिए कोई सेपरेट बीएड एंट्रेंस एग्जाम निकालेंगे और फिर आप उसे देंगे। HNB Garhwal university एक ही एग्ज़ाम निकालेगी, वो है CUET, और जो कि निकाल चुकी है उसको भरने की जो अंतिम तारीख है वो है 4 जुलाई। तो बच्चों ये था आपका वन डाउट। अब बात करते हैं दूसरे डाउट का कि बच्चों के ये प्रश्न है कि जो CUET B.Ed है और जो ये दूसरा बीएड है उसमें अंतर क्या है। तो उसमें बच्चों अंतर कुछ नहीं है, बस CUET B.Ed में यही सबसे बड़ी बात है कि इस एग्ज़ाम को जो भी बच्चे भरेंगे, सबसे पहली बात तो इसमें वही यूनिवर्सिटी बैठेंगी जो कि सेंट्रल फंडेड यूनिवर्सिटी होगी, केंद्र शासित होगी। तो अभी तक भारत में 45 यूनिवर्सिटी है और उत्तराखंड में एक यूनिवर्सिटी है, वो है HNB Garhwal university. तो सबसे पहली कंडीशन कि आप सेंट्रल फंडेड यूनिवर्सिटी होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि अगर आपने CUET B.Ed entrance exam को देना है तो जैसे कि आप सामान्य B.Ed के लिए आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, 50% मार्क्स होना चाहिए। ग्रेजुएशन में नहीं है तो पोस्ट ग्रेजुएशन में लाइए, और अगर आप ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं तो भी आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, और पोस्ट ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं तो भी आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। परंतु इसमें अंतर होगा ही क्या कि अगर आप HNB Garhwal university से भर रहे हैं तो आपका जो कंपटीशन होगा, पहले क्या होता था कि केवल उत्तराखंड के बच्चों के साथ होता था, लेकिन अभी ऐसा नहीं होगा। इस बार जो HNB Garhwal university से B.Ed करेंगे उनका जो कंपटीशन होगा वो ऑल इंडिया बेसिस पे होगा, ठीक है। तो बच्चों ये था HNB Garhwal university या कोई भी CUET B.Ed आप किसी भी यूनिवर्सिटी से भर रहे हैं तो अंतर ये है, ठीक है। अब बात करते हैं कि सामान्य B.Ed अगर आप किसी भी कॉलेज से कर रहे हैं तो देखिए सामान्य B.Ed आप किसी भी कॉलेज से कर सकते हैं। उसमें कंडीशन यही यही होगी कि 50% मार्क्स आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए और या तो पोस्ट ग्रेजुएशन में होने चाहिए, और आप एंट्रेंस एग्जाम देके जिस भी स्टेट के आप रहने वाले हो उत्तराखंड के, तो आप उसको वहाँ पे आप B.Ed को कर सकते हैं। तो जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए मेरी सहेली मैं हूँ तो मैं HNB Garhwal university से करना चाहती हूँ तो मुझे देना पड़ेगा CUET। मेरी सहेली है अगर वो कुमाऊँ कुमाऊँ की रहने वाली है, कुमाऊँ से करना चाहती है B.Ed, तो उसे CUET देना नहीं पड़ेगा क्योंकि कुमाऊँ एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं है। इसी के साथ साथ मेरे एक दोस्त हैं, जैसे कि वो रहने रहने वाले टिहरी के हैं, उत्तराखंड के हैं, तो अगर वो भी B.Ed करना चाहते हैं तो उनको श्रीदेव सुमन के लिए B.Ed CUET B.Ed देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि श्रीदेव सुमन एक सेंट्रल सेंट्रल फंडेड यूनिवर्सिटी नहीं है। तो क्या हमने निष्कर्ष निकाला हमने कि अगर आपने अपने स्टेट लेवल पे स्टेट की ही किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज से अगर आपने B.Ed करना है तो तब आपको CUET देने की ज़रूरत नहीं है। जैसे उदाहरण दिया मैंने आपको श्रीदेव सुमन और कुमाऊं यूनिवर्सिटी का। लेकिन अगर आप भारत की या उत्तराखंड में रहने वाले जैसे बच्चे हैं HNB Garhwal university के यूनिवर्सिटी से करेंगे तो तब आपको CUET देना पड़ेगा। अंतर यही होगा कि आपका जो कंपटीशन होगा वो सारे बच्चों के ऑल इंडिया के बच्चों के साथ होगा। तो बच्चों यही अंतर था CUET B.Ed के बारे में। कोई क्वालिफिकेशन में कोई अंतर नहीं है, एजुकेशन वही रहेगी, ग्रेजुएशन लाने हैं, 50% लाने हैं, बस केवल अंतर जो आएगा वो यही आएगा कि आपका जो कंपटीशन होगा वो सारे बच्चों के साथ होगा ऑल इंडिया बेसिस पे, और मेरिट भी उसी के आधार पे बनेगी, ठीक है। तो बच्चों उम्मीद करती हूँ आपके प्रश्न का मैंने जवाब दिया होगा। ये किसी बच्चे का कमेंट आया था कि मैम जो CUET B.Ed है और सामान्य B.Ed है उसमें अंतर क्या है। अंतर कुछ नहीं है, यही अंतर है जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया।
अगर इस वीडियो को देखने के बाद और सुनने के बाद भी अगर आप बच्चों आपका कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट करके पूछ सकते हैं। मुझे Instagram पे भी फॉलो कर लीजिए, बिल्कुल बहुत ही कम सब्सक्राइबर है उसमें। मेरे Youtube पे तो सब्सक्राइबर बढ़ चुके हैं भगवान की कृपा से, लेकिन उसमें तो मेरे Instagram पे 124 सब्सक्राइबर है, तो उसको भी प्लीज़ मुझे फॉलो कर लीजिए। Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए। तो बस बच्चों यही था आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत बहुत हेल्पफुल रहा होगा और इस वीडियो के माध्यम से आपके डाउट बिल्कुल क्लियर हो गए। तो जो भी बच्चे इस साल B.Ed का फॉर्म भर रहे हैं, 4 जुलाई अंतिम तारीख है, भर लीजिए। और जो आने वाले बच्चे हैं जो अगले भविष्य में, उनके लिए भी मैं ये वीडियो मैंने एडवांस में बना दिया है कि सामान्य B.Ed और जो CUET का B.Ed है उसमें अंतर क्या है। तो उम्मीद करती हूँ मैंने आपके प्रश्न का जवाब दिया होगा और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा, क्योंकि मैं अपने इस चैनल के माध्यम से, जिसका कि नाम है Teaching & Learning Hub, इसमें काफ़ी अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो बनाती रहती हूँ। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे मेरे कुछ नए अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद। सत्यमेव जयते। धन्यवाद।